हेलो फ्रेंड्स, इस ब्लाउज की कटिंग का वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है। अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इस ब्लाउज को स्टिच करने के लिए हम सबसे पहले फ्रंट पार्ट को तैयार करेंगे और इस टाइप से मेन फैब्रिक और लाइनिंग पीस को बराबर में रखेंगे और यहाँ से हम स्टिच लगाकर इन्हें एक जगह कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर चारों तरफ सिलाई लगाकर दोनों पार्ट्स को बराबर में कर लिया है। अब हम इस ब्लाउज़ के नेक को तैयार करेंगे। तो इसको तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग लिया है। इस टाइप से हमने डबल फोल्ड कर लिया है और हमारे नेक को इसके ऊपर रखेंगे डबल फोल्ड करके और इसके बराबर में हम मार्किंग कर लेंगे और साइड में एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए ये मार्किंग करेंगे और यहाँ से नेक को कट कर लेंगे। तो देखिए इस टाइप से नेक को कट करने के बाद में हम लाइनिंग पीस पर नेक को रखेंगे और हाफ इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक को सिलाई लगाकर फोल्ड कर लेंगे। और ये साइड से फोल्ड करने के बाद में हम यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। अब हम इस नेक को फ्रंट पार्ट के नेक के ऊपर रखेंगे और यहाँ पर बराबर में सेट करते हुए एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाकर इस नेक को अटैच कर लेंगे। ये सिलाई लगाने के बाद में हम यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे जिससे हमारे नेक को पलटने में आसानी हो। अब हम इस नेक को इस टाइप से करते हुए ऊपर की साइड में ये सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगाने के बाद में हम पट्टी को नीचे की साइड में करेंगे और यहाँ पर फिनिशिंग की एक सिलाई और लगा लेंगे। तो देखिए इस टाइप से हमारा यहाँ पर नेक बनकर तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर प्रिंस कट पार्ट को भी इस टाइप से चारों तरफ से सिलाई लगाकर एक जगह कर लेंगे दोनों पार्ट्स को और यहाँ पर हम प्रिंस कट पार्ट को अटैच करेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। इस टाइप से हम दूसरी साइड में भी दूसरे पार्ट को अटैच कर लेंगे।
और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। हमारे यहाँ पर फ्रंट पार्ट तैयार हो गया है। अब हम नीचे की साइड में कमर पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच चौड़ी ये पट्टी ली है और इसको ऊपर की साइड में रखते हुए एक पैर का मार्जिन लेते हुए हम सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। अब हम इस पट्टी को नीचे की साइड में फैलाते हुए ऊपर की साइड में एक सिलाई लगाएँगे और इस पट्टी को इस टाइप से फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमारे यहाँ पर फ्रंट पार्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट में बीच में हुकाई पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई ली है तीन इंच और लंबाई ली है सात इंच। अब हम इस टाइप से ऊपर की साइड में एक इंच छोड़ते हुए और नीचे की साइड में एक इंच छोड़ते हुए पाँच इंच पर ये सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और और ब्लाउज को हम बीच सेंटर में से इस टाइप से करेंगे और यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। और ये मार्किंग करने के बाद में हमने ये जो पट्टी ली है इसको हम बीच सेंटर में रखेंगे और नीचे की साइड में एक्स्ट्रा लेते हुए इस पट्टी को रखेंगे और यहाँ पर जो हमने मार्किंग किया है उसी के बराबर में हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। ये सिलाई लगाने के बाद में हम पुट को उठाएँगे और इस टाइप से घुमा लेंगे और यहाँ पर हम एक पैर का मार्जिन देते हुए एक सिलाई और लगाएँगे। ये सिलाई लगाने के बाद में बीच सेंटर में से हम यहाँ से कट करेंगे। जो हमने सिलाई लगाई है वहाँ तक हमें इसको कट करना है और इसको कट करने के बाद में इस पट्टी को इस टाइप से फोल्ड करते हुए नीचे की साइड में कर लेंगे और यहाँ पर एक फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो इसी टाइप से हम दूसरी साइड में भी पट्टी को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। अब हम यहाँ पर आई वाली पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये पट्टी ली है और इस पट्टी को हम दोनों साइड में से इस टाइप से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम इस पट्टी को अटैच कर लेंगे नीचे की साइड में रखते हुए।
तो देखिए हमने यहाँ पर आई वाली पट्टी को नीचे की साइड में अटैच कर लिया है। हमारी यहाँ पर हुकाई वाली पट्टी लगकर तैयार हो गई है। तो देखिए मैंने यहाँ पर हुकाई भी लगाकर तैयार कर लिया है। हमारा यहाँ पर फ्रंट पार्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम अंगरखा पैटर्न को तैयार करेंगे। तो मेन फैब्रिक और लाइनिंग पीस को हमने यहाँ पर बराबर में रखते हुए सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लिया है। अब हम नीचे की साइड में ये पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच चौड़ी ये पट्टी ली है, इसको ऊपर की साइड में रखते हुए सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे और एक सिलाई इस तरह से फैलाते हुए लगाएंगे। अब इस पट्टी को नीचे की साइड में फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर angrakha पैटर्न को इस टाइप से तैयार कर लिया है। अब हम नेक की साइड में ये लेस अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हम लेस रखते हुए सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। और यहाँ पर लेस को नीचे की साइड में फोल्ड करते हुए एक सिलाई और लगा लेंगे। इस लेस को हम नीचे की साइड में भी अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमारा यहाँ पर angrakha पैटर्न तैयार हो गया है। अब हम इस पैटर्न को ब्लाउज के ऊपर इस टाइप से रखेंगे और सिलाई लगाकर इन दोनों को एक जगह कर लेंगे। और इस अंगरखा पैटर्न को हमें राइट साइड में रखना है। तो इस टाइप से हम इसको रखते हुए इनको बराबर में अटैच कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर लेंगे। तो देखिए इस टाइप से हमारा यहाँ पर angrakha पैटर्न अटैच हो गया है। बैक पार्ट को तैयार करने के लिए नेक की चौड़ाई रखेंगे ढाई इंच और यहाँ से लंबाई लेंगे आठ इंच और नीचे की साइड में तीन इंच पर ये मार्किंग करेंगे और एक चौकोर बॉक्स बना लेंगे और इसमें राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। नेक को ड्रॉ करने के बाद में नेक को कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर नेक को कट कर लिया है। अब हम मेन फैब्रिक को इस टाइप से रखेंगे और इसके ऊपर लाइनिंग पीस को रखेंगे और पिन लगाकर इनको अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। और यहाँ पर हम सिलाई लगाकर नेक को तैयार करेंगे। तो एक पैर का मार्जिन देते हुए सिलाई लगाएंगे। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे।
और यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे। अब हम इन पिंस को निकाल लेंगे और नेक को हम पलट कर नीचे की साइड में करेंगे और यहाँ पर हम फिनिशिंग की एक सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमारा यहाँ पर नेक बनकर तैयार हो गया है। अब हम कमर पट्टी अटैच करेंगे। तो डेढ़ इंच चौड़ी ये पट्टी ली है, उसको ऊपर की साइड में रखते हुए सिलाई लगाकर हम कमर पट्टी को तैयार कर लेंगे। पट्टी अटैच करने के बाद में हम टक्स पॉइंट की मार्किंग करेंगे। तो बीच सेंटर में से चार इंच पर ये मार्किंग करेंगे, दोनों साइड में चार चार इंच पर, और टक्स की ऊंचाई रखेंगे चार इंच और एक इंच का मार्जिन लेते हुए ये टक्स पॉइंट की मार्किंग कर लेंगे दोनों साइड में। अब हम यहाँ पर टक्स पॉइंट की सिलाई लगा लेंगे। इसी टाइप से हम दूसरी साइड के भी टक्स पॉइंट की सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमारे यहाँ पर बैक पार्ट भी बनकर तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर शोल्डर्स अटैच करेंगे तो दोनों पार्ट्स को बराबर में रखकर शोल्डर्स को अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अब हम स्लीव को अटैच करेंगे। तो हम सबसे पहले स्लीव के बॉटम पार्ट को तैयार करेंगे। इस टाइप से फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। और बॉटम पार्ट में भी हम लेस को अटैच करेंगे। तो इस टाइप से हम रखते हुए लेस को अटैच कर लेंगे। अब हम स्लीव को इस टाइप से बी सेंटर में रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगाकर स्लीव को अटैच कर लेंगे।
तो देखिए हमने यहाँ पर स्लीव को अटैच कर लिया है एक साइड की। तो अब इसी तरीके से हम दूसरी साइड की स्लीव को भी अटैच कर लेंगे। अब हम ब्लाउज की फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट का फोर्थ भाग लेंगे नाइन इंच और कमर का फोर्थ भाग लेंगे एट इंच और यहाँ से स्लीव के बॉटम को हाफ करेंगे। तो हाफ करेंगे तो फोर इंच पर ये मार्किंग करेंगे और ये मार्किंग करने के बाद में हम सिलाई लगा लेंगे साइड की फिटिंग की। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक साइड की फिटिंग की तो सिलाई लगा ली है। इसी टाइप से हम दूसरी साइड में भी फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। अब हम angrakha पैटर्न बना रहे हैं तो उसमें हमें साइड में ये डोरी अटैच करनी है। तो इस टाइप से हम यहाँ पर लटकन तैयार करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर ये लटकन तैयार कर ली है। अब हम इसे ब्लाउज में अटैच करेंगे। तो जो हमने ये angrakha पैटर्न था उसके नीचे की साइड में हम इस डोरी को अटैच कर लेंगे। एक साइड में तो हमने ये डोरी अटैच कर ली है। अब हम दूसरी साइड में जो हमने ये फिटिंग की सिलाई लगाई है उसके बराबर में हमें यहाँ पर ये इस डोरी को अटैच करना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर दोनों साइड में ये डोरी को अटैच कर लिया है। तो देखिए गाइज हमारा angrakha पैटर्न बनकर तैयार हो गया है। कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video.